नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS, और जब मैं state PCS बोलता हूं तो इसमें आपका उत्तर प्रदेश PCS, Bihar PCS, Madhya Pradesh PCS, Rajasthan PCS, Chhattisgarh PCS, इस तरह के आप देखते हैं कि state PCS जितने भी आपके होते हैं, जितने भी राज्य आपके PCS करवाते हैं, उनकी बात करता हूं मैं, ठीक है। तो आप देखिए कि इनका प्रीलिम्स जो पेपर आप लोग देखते हैं ना, पहला पेपर प्रीलिम्स का होता है, पहला पड़ाव आपके सामने प्रीलिम्स का ही होता है, प्रारंभिक परीक्षा का होता है। और इसमें आपने देखा होगा कि दो पेपर होते हैं आपके, और एक पहला पेपर होता है उसी दिन, और आपने देखा होगा दूसरी पाली में आपका दूसरा पेपर होता है। तो दूसरा पेपर तो मुझे लगता है कि आप लोग आसानी से पास कर लेते हैं पढ़ के, लेकिन मुख्य पेपर होता है जो आपका, वो होता है पहला, और जिसे आप लोग जीएस कह देते हैं, जिसमें आप देखते हैं कि history, polity, geography, economy, science, इस तरह के सब सब्जेक्ट आपके पूछे जाते हैं। तो इन क्लासों में आपके इन सभी सब्जेक्टों को कवर करवाया जाएगा, और इससे आप लोगों को दो फायदे होंगे। एक तो प्रीलिम्स के लिए फायदा मिलेगा आप लोगों को, एक आपका बेस मजबूत होगा, और बेस मजबूत होगा तो आप लोग देखेंगे कि आपकी मुख्य परीक्षा है या फिर ऑप्शनल है, तो इसमें भी आप लोगों को काफ़ी फायदा मिलेगा, ठीक है। और इसके लिए एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसमें सभी आपकी क्लासें क्रम से डली रहेगी, वहां जाकर आप लोग सभी लोग देखते रहिएगा, ठीक है। और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोगों ने संगम काल के बारे में बात की हुई थी, और आज हमें किसके बारे में बात करनी है? गुप्त साम्राज्य के बारे में। किसके? गुप्त साम्राज्य के बारे में। और आप देखेंगे कि गुप्तों का समय पीरियड रहता है इनका 319 ईस्वी से शुरू होता है और 550 ईस्वी तक रहता है। 319 एडी से शुरू होता है और 550 एडी तक रहता है। मौर्य साम्राज्य के विघटन के बाद दीर्घकाल तक भारत पर भारत एक शासन के सूत्र के अंतर्गत नहीं आ सका, और इस राजनीतिक विघटन का सामना करने के लिए मुख्य रूप से तीसरी शताब्दी में भारत के तीन कोनों से तीन राजवंशों का उदय होता है। एक आप देखेंगे मध्य प्रदेश के पश्चिम भाग में नागशक्ति, दक्कन में देखेंगे वकाटक, और पूर्वी भारत में आप देखेंगे गुप्त वंश के शासक। और गुप्त वंश का शासन मुख्यतः उत्तर प्रदेश और बिहार में था। जो आज के समय में आप लोग उत्तर प्रदेश देखते हैं और बिहार देखते हैं ना, तो इसी में था। गुप्त शासकों के लिए बिहार की अपेक्षा उत्तर प्रदेश अधिक महत्व वाला था, प्रांत था, और संभवतः गुप्त कुषाणों के सामंत थे। किनके? कुषाणों के।
और आप देखेंगे अगर गुप्त काल के अध्ययन के स्रोत की बात करें, यानी कि गुप्त काल के बारे में हमारे सामने कौन कौन से स्रोत हैं गुप्त काल के बारे में जानने के लिए, तो गुप्त काल की जानकारी हमें साहित्यिक और पुरातात्विक दोनों प्रकार के स्रोतों से मिलती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस समय लिखा जाने लगा था और उस भाषा को या उस लिपि को इस समय पढ़ा भी जा सकता है, तो हम उसके द्वारा भी आप देखिए कि इस समय के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं। और दूसरे आपके पुरातात्विक हो गए, विभिन्न लेख हैं आपके, समझ रहे हैं आप लोग। तो अगर हम लोग इसमें साहित्यिक स्रोतों की बात करें तो जैसे पुराण हो गया, इसमें विष्णु वायु ब्राह्मण पुराण हो गया, विशाखादत्त का देवी चंद्रगुप्तम हो गया, कालिदास की कृतियां हो गई, शूद्रक का मृच्छकटिकम हो गया, वात्सायन का कामसूत्र हो गया। इनसे हम लोग गुप्त काल के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं। और पुरातात्विक स्रोतों में अगर आप देखें तो आप लोग अभिलेख हो गए, सिक्के हो गए, स्मारक हो गए, इनसे भी तो हम लोग गुप्त काल के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं ना। लेख चंद्रगुप्त द्वितीय, उदयगिरी, उदयगिरी शिलालेख, सांची शिलालेख और कुमारगुप्त का बिसल बिल सड़ अभिलेख, मंदसौर अभिलेख, करम दंडा अभिलेख कुमारगुप्त का है, स्कंदगुप्त का जूनागढ़ अभिलेख, इंदौर ताम्रपत्र, भीतरी स्तंभ लेख, एरन अभिलेख भानुगुप्त से संबंधित था। इनसे भी हम लोग गुप्त काल के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। सिक्कों में आप देखें तो स्वर्ण, रजत, ताम्र मुद्राएं हो गई, जिसमें गरुड़ प्रकार, धनुर्धारी प्रकार, परशु प्रकार, अश्वमेघ प्रकार, वीणावादन प्रकार, रामगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय के सिक्के भी प्रमुख हैं। गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा भंडार राजस्थान के बयाना से प्राप्त हुआ और इनसे गुप्त युग की राजनीतिक आर्थिक स्थिति की भी जानकारी मिलती है सिक्कों से। इसका स्मारकों में अनेक गुप्तकालीन मंदिर, मूर्तियां, चैत्यगृह, गुहा मंदिर भी प्राप्त हुए हैं, जैसे भूमरा का शिव मंदिर हो गया, देवगढ़ का दस अवतार मंदिर हो गया, देवगढ़ झांसी के पास है। और कभी देखने जाए तो देखने चाहिए। देखिए मुझे लगता है कि इस तरह के जब भी आपके पास टाइम है तो ऐतिहासिक स्थल आप लोगों को घूमने जाना चाहिए, उसके बारे में पहले आप लोगों को पढ़ लेना चाहिए, फिर वहां जाकर देखना चाहिए कि अच्छा ये किताबों में जो बताया गया वही है, वैसा ही है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इसे इतिहास भी कवर होगा और आप लोग घूम भी लेंगे। भीतर गांव का मंदिर हो गया, साथ ही मथुरा, सारनाथ, देवगढ़, सुल्तानगंज आदि से बुद्ध, शिव, शिव, विष्णु आदि की मूर्तियां गुप्त धार्मिक स्थिति की जानकारी देती हैं। साथ ही अजंता और बाघ की गुफाएं भी हो गई, ये भी आपकी गुप्तों से संबंधित हैं। गुप्तों की उत्पत्ति के प्रमुख मत हैं कि इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। केपी जायसवाल कहते हैं कि जाट पंजाबी निवासी थे। अल्तेकर और रोमिला थापर कहते हैं कि वैश्य जाति के थे। सुधाकर चट्टोपाध्याय, रमेश चंद्र मजूमदार ओझा ये इन्हें क्षत्रिय मानते हैं गुप्तों को। एस आर चौधरी इन्हें ब्राह्मण मानते हैं। तो इनकी भी याद रखा करिएगा, ठीक है, कि किन्होंने किस जाति का माना गुप्तों को। मौर्यों के बारे में नहीं आप लोग देखते हैं कि कुछ कहते हैं शूद्र हैं, कुछ कहते हैं निचली जाति के हैं, कुछ कहते हैं क्षत्रिय हैं। तो ऐसा ही आप लोगों को गुप्तों के बारे में भी देखने को मिलेगा।
किन के बारे में? गुप्तों के बारे में भी देखने को मिलेगा। राजनीतिक इतिहास की अगर हम लोग बात करें तो गुप्त अभिलेखीय साक्ष्यों के आधार पर गुप्तों के आदि पुरुष और संस्थापक का नाम श्री गुप्त था। देखिए इस नाम को जरूर याद रखिएगा। वास्तविक संस्थापक अगर आपसे पूछ रहा है तो चंद्रगुप्त प्रथम था, लेकिन संस्थापक अगर आपसे पूछे तो श्री गुप्त आप लोग याद रखिएगा। उसका उत्तराधिकारी व पुत्र घटोत्कच था और उसका राज्य संभवतः मगध के आसपास ही सीमित था, परंतु गुप्त वंशावली में सबसे महान पहला शासक चंद्रगुप्त प्रथम था और इसे ही गुप्त का, गुप्त साम्राज्य का संस्थापक, वास्तविक संस्थापक मानते हैं। अगर हम लोग चंद्रगुप्त प्रथम की बात करें तो इसका समय रहता है 319 से 335 ईसा पूर्व तक। कब तक? ईसा पूर्व नहीं, ईसवी। ईसा पूर्व का समय खत्म हो गया आप, ठीक है, अब ईसवी चलने लगा, एडी चल रहा है आपका। महाराज घटोत्कच का पुत्र एवं उत्तराधिकारी महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था और इसने 319 से 320 में गुप्त संवत की शुरुआत की थी और इसे गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है चंद्रगुप्त प्रथम को। इसने अपनी राजनीतिक स्थिति को मजबूत करने के लिए वैवाहिक संबंधों का सहारा लिया। आज भी हमारे देश में आप देखते हैं कि जो राजनेता होते हैं रहते हैं, एक दूसरे राजनेता के घर में अपनी बेटी या अपने पुत्र की शादी करते रहते हैं। उसी तरह आप देखिए उस समय भी अपना वंश एक तरह से शासन अपना क्षेत्र बढ़ाने के लिए वो भी पड़ोसियों से अपनी शादी करते रहते थे। तो चंद्रगुप्त ने भी ऐसा ही सहारा लिया और इसने उत्तर भारत की सशक्त गणराज्य लिच्छवी कुल की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया और सोनों की सोने के सिक्के चलाए, सिक्कों पर कुमार देवी का नाम और आकृति खुदवाई। लिच्छवी से गुप्तों ने अपने संबंधों को इतना महत्व दिया कि समुद्रगुप्त को लिच्छवी दोहित्र भी कहा जाता था। अब आप सोचिए कि आप रिश्तेदार बन गए तो पड़ोसी से बिल्कुल खतरा टल गया, वो पड़ोसी हमारा ही हो गया एक तरह से इनका। फिर आप देखेंगे चंद्रगुप्त के बाद, प्रथम के बाद आपका आता है समुद्रगुप्त। कौन आता है? समुद्रगुप्त आता है और इसका समय रहता है आप देखेंगे 335 से 375 ईसा पूर्व तक, ईस्वी तक। ईसा पूर्व कहाँ से निकल रहा है, कहाँ तक? ईस्वी तक, एडी तक, ठीक है, जरूर याद रखिएगा। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उसका पुत्र समुद्रगुप्त शासक बनता है और इसके समय गुप्त साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार हुआ। और समुद्र समुद्रगुप्त की सामरिक विजयों का वर्णन हरिसेन के प्रशस्ति का प्रयाग प्रशस्ति सा, सातवां श्लोक जो कि अशोक के लाले इलाहाबाद अभिलेख पर लिखी है, इससे पता चलता है। बी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त के निरंतर विजयों को देखते हुए इसे भारत का नेपोलियन भी कहा था। एक क्वेश्चन वनडे एग्जाम का एक तरह से फेवरेट क्वेश्चन है, कई बार पूछ लेता है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा गया और किसने कहा था? बी ए स्मिथ ने समुद्र समुद्रगुप्त को।
और समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत आर्यावर्त के नौ शासकों को पराजित किया था और पराजित राजाओं में अच्युत, नागसेन, गणपति नाग प्रमुख थे। उसने उत्तर भारत पर प्रत्यक्ष शासन किया था। उसने दक्षिणापथ के बारह शासकों को पराजित किया और गणतंत्रीय राज्यों एवं शक, कुषाण और मुरुंड आदि को पराजित किया था। इसने अपनी विजय विजयों के उपरांत समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ भी करवाया था, जिसका परिचय उस, उसके सिक्कों और उत्तराधिकारियों के अभिलेखों से प्राप्त होता है। उसके सिक्कों पर आप आपितिरथ, ब्राग पराक्रमांक पराक्रमांक जैसे विरुद्ध विरुद्ध उपाधि उसके गौरवमय जीवन चरित्र का स्पष्ट साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार समुद्रगुप्त की दिग्विजयी नीति का उद्देश्य धर्म धरणी बंद था और समुद्रगुप्त के समकालीन लंका नरेश मेधवर्ण ने उसके पास उपहारों सहित एक दूता दूतमंडल भेजा था और गया में मठ बनाने की अनुमति मांगी थी। लंक, लंका नरेश। समुद्रगुप्त विजेता के साथ साथ कवि, संगीतज्ञ, विद्या विद्या का संरक्षक भी था और उसके सिक्कों पर उसे बीड़ा बजाते हुए एकत्रित चित्रित किया गया है और कविराज की उपाधि भी इसे प्रदान की गई है। और इसने महान बौद्ध भिक्षु महान बौद्ध भिक्षु वसुबंधु को संरक्षण दिया था। इलाहाबाद स्तंभ लेख में समुद्रगुप्त को कि धर्म प्रचार बंद उपाधि का उल्लेख मिलता है, धर्म प्रचार बंद, तो इन्हें भी याद रखिएगा। समुद्रगुप्त की विभिन्न राज्यों के प्रति अपनाई गई नीतियां हो गई है। उत्तर भारत भारत में आप देखेंगे प्रसाभोधरण और दक्षिण भारत में आप देखेंगे ग्रहण, शत्रु पर अधिकार, मोक्ष, शत्रु को मुक्त करना, अनुग्रह, राज्य लौटाकर शत्रु पर दया करना। गणतंत्रीय राज्य में राज्यों में सर्व करदान, आज्ञाकरण, प्राणा प्राणा आ ए मागमन, शक, कुषाण, मौरुंड आदि विदेशी राज्यों पर आप देखेंगे आत्मनिवेदन, सम्राट के सामने स्वयं हाजिर होना, कन्योपादान, पुत्रियों का विवाह गुप्त राजा से करना, गुरु गुरुत्व मदक ये सौ विजय भुक्ति शासन याचना, अपने विजय विषय या भुक्ति के लिए शासन आदेश प्राप्त करना, इसकी नीतियां भी रही हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे चंद्रगुप्त द्वितीय आता है और इसका समय रहता है 380 से 412 ईस्वी तक। संभवतः समुद्रगुप्त के पश्चात चंद्रगुप्त अपने अग्रज रामगुप्त की हत्या कर सिंहासन पर बैठा था और विशाखा दत्त की देवी चंद्रगुप्तम, हर्षचरित, काव्य मीमांसा और एरन एवं भेलसा से प्राप्त रामगुप्त के सिक्के इस दिशा में संकेत भी करते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में गुप्त साम्राज्य अपने उत्कर्ष की चोटी पर पहुंचा। उसने वैवाहिक संबंध और विजय दोनों की ही दोनों ही तरह से साम्राज्य की सीमा का विस्तार किया। जहां आप देखिए कि प्रेम से विवाह होकर साम्राज्य विस्तार हो गया, वहां उसने वो नीति अपनाई और जो नहीं माना तो उससे आप देखिए युद्ध किया इसने।
चंद्रगुप्त द्वितीय के अन्य नाम मिलते हैं देवगुप्त, देवगुप्त, देवराज, देवश्री और उपाधियों में आप देखेंगे विक्रमांक, विक्रमादित्य, परम भागवत इसकी उपाधि मिलती है। इसने नांग, नागवंशीय कन्या कुबेर नागा से विवाह भी किया था, जिसकी संतान प्रभावती गुप्त थी। वाकाटकों का सहयोग प्राप्त करने के लिए रुद्रसेन द्वितीय से प्रभावती गुप्त का विवाह भी किया था तथा पुत्र कुमारगुप्त का विवाह कदम्ब वंश इसमें किया था इसने। फिर आप देखेंगे चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक मुद्राओं के अनुकरण पर चांदी के सिक्के सिक, चांदी के सिक्के उत्कीर्ण करवाए और पश्चिमी शक विजय के फलस्वरूप ही उसने ब्राह्ग सिक्के के उत्कीर्ण करवाए थे और तथा विक्रमादित्य उपाधि भी धारण की थी। चंद्रगुप्त की दिग्विजयों का उल्लेख उसके उदयगिरी गुहा लेख से होता है और दक्षिणी दिल्ली के मेहरौली स्तंभ लोहे स्तंभ में चंद नामक शासक की विजयों का उल्लेख मिलता है और इससे इसकी चंद की पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय से लगा ली जाती है। और इस लेख में राजा चंद्र द्वारा सिंधु पार कर वाहिलिकों के विरुद्ध और पूर्व में वंग शासकों के विरुद्ध विजय का वर्णन मिलता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में पाटलिपुत्र और उज्जैनी विद्या के प्रमुख केंद्र थे शिक्षा के। उज्जैनी उसका, उसकी द्वितीय राजधानी थी। चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल उसकी लड़ाइयों के लिए ही नहीं बल्कि कला और साहित्य के प्रति उसके अनुराग के कारण भी प्रसिद्ध है। अनुस्मृतियों के अनुसार इसके दरबार में नौ विद्वानों की एक मंडली निवास करती थी, जिसे आप लोग नवरत्न कहते हैं। चंद्रगुप्त का काल ब्राह्मण धर्म, ब्राह्मण धर्म चर, ब्राह्मण धर्म इस काल में चरमोत्कर्ष पर था और पाटलिपुत्र से ही फाह्यान ने वापसी, वापसी यात्रा प्रारंभ की। अपने पूरे विवरण में वह कहीं भी सम्राट के नाम का उल्लेख नहीं करता है। उसके बाद आप देखेंगे कुमारगुप्त महेंद्रादित्य आता है और ये 415 से लेकर चार सौ चौवन तक रहता है ईस्वी तक, ठीक है। कुमारगुप्त की माता का नाम ध्रुव देवी था और उसका एक छोटा भाई गोविंद गुप्त था। कुछ विद्वानों को विचार है कि गोविंद गुप्त और कुमारगुप्त प्रथम के बीच उत्तराधिकार को का कोई युद्ध हुआ का कोई युद्ध हुआ और परंतु इस बारे में निश्चित रूप से कुछ कहा नहीं जा सकता है। कुमारगुप्त के शासन की प्रथम तिथि 415 और इसके विलसड़ अभिलेख एटा उत्तर प्रदेश से प्राप्त हो, ज्ञात होती है। विलसड़ अभिलेख से ही कुमारगुप्त तक गुप्तों की वंशावली प्राप्त होती है। इसके शासन का सुव्यवस्थित वर्णन उसके मंदसौर अभिलेख मध्य प्रदेश से मिलता है। ये मंदसौर अभिलेख आप देखेंगे कहाँ है, मंदसौर में, मध्य प्रदेश में। यह एक प्रशस्ति के रूप में है और इसकी रचना वत्स भट्टी ने की थी। गुप्त शासकों में सर्वाधिक अभिलेख कुमारगुप्त के मिलते हैं और इसके चांदी के सिक्के पर मयूर की आकृति उत्कीर्ण है। मयूर मतलब आप मोर समझ रहे हैं। स्कंद गुप्त के भीतरी अभिलेख से पता चलता है कि कुमारगुप्त के अंतिम दिनों में पुष्यमित्रों का आक्रमण हुआ। इससे निपटने के लिए उसने अपने पुत्र स्कंदगुप्त को भेजा था और अंततः पुष्यमित्रों को पराजित, पराजय का सामना करना पड़ा था। कुमारगुप्त के शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है और आप देखिए वनडे एग्जाम में तो फेवरेट है आपका।
नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? कुमार गुप्त के। और इस विश्वविद्यालय को ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान बौद्ध भी कहा जाता है। कुमार गुप्त ने महेंद्रादित्य, श्री महेंद्र और अश्वमेघ महेंद्र की आदि की उपाधियां धारण की थी। और आपको बता दूं, विदेशों से आप देखिए कि बाहरी देशों से हमारे देश में पढ़ने के लिए आते थे लोग, समझ रहे हैं आप लोग। फिर आप देखेंगे स्कंदगुप्त आता है और ये आप देखेंगे कि चार सौ चौवन से चार सौ सड़सठ तक ईस्वी तक रहता है। इसने शक्रादित्य की उपाधि ली थी और जूनागढ़ अभिलेख में उसके शासन की प्रथम तिथि गुप्त संवत एक सौ छत्तीस दी गई। तो गढ़वा अभिलेख एवं चांदी के सिक्कों में उसकी अंतिम तिथि गुप्त संवत एक सौ अड़तालीस दी गई है। और हूणों का प्रथम आक्रमण इसके समय में हुआ था और संभवतः उत्तर पश्चिम भारत में हूणों के नेता खुसनवाज को स्कंदगुप्त ने पराजित भी किया था, परास्त किया था। जूनागढ़ अभिलेख में हूणों के को मलिक कहा गया। और इसके शासनकाल में इसके शासनकाल में सौराष्ट्र सौराष्ट्र प्रांत का राज्यपाल पर्णदत्त था और तथा सौराष्ट्र की राजधानी गिरनार का प्रशासक चक्रपालित था, जो पर्णदत्त का ही पुत्र था। स्कंदगुप्त ने ही पर्णदत्त का नेतृत्व में मौर्यकालीन सुदर्शन झील की मरम्मत करवाई थी। कौन सी? सुदर्शन झील की। स्कंदगुप्त के पश्चात गुप्त साम्राज्य का विघटन हो जाता है, पतन हो जाता है। और चार सौ अड़सठ और चार सौ सतहत्तर के मध्य दो शासक पूर्वगुप्त और बुद्धगुप्त के स्वर्ण मुद्रा पर उसकी उपाधि श्री विक्रम मिलती है। सुदर्शन झील के बारे में बात करें तो देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य का नाम भी आप देखेंगे पुष्य गुप्त पुष्य गुप्त बैस, अशोक तोसास और रुद्रदामन, सुविशाख, स्कंदगुप्त, पर्णदत्त और बुद्ध गुप्त बौद्ध मतानुयायी था और प्रथम गुप्त शासक तथा उसने नालंदा महाविहार को धन को धन दान में दिया था। हेनसांग का विवरण, नरसिंहगुप्त बालादित्य उसका उत्तराधिकारी था। उसने हूण नरेश मिहिरकुल को पराजित किया था, यह भी बौद्ध मतानुयायी था तथा वसुबंधु का शिष्य था तथा उसने परम भागवत की उपाधि भी ग्रहण की थी। नालंदा मुद्रा लेख से एक जानकारी मिलती है। भानुगुप्त भी आप देखेंगे एक उल्लेखनीय शासक था और इससे संबंधित पाँच सौ दस ईस्वी का एरण अभिलेख, जिसमें सती प्रथा का पहला अभिलेखीय प्रमाण उसके करद शासक गोपराज के संदर्भ में मिलता है, जो हूणों के साथ एक युद्ध में मारा गया था। कुमारगुप्त तृतीय और विष्णुगुप्त अन्य शासक थे। इसके बाद गुप्त साम्राज्य का विघटन हो जाता है। और आप देखिए कि एक अच्छा शासक नहीं रहेगा, शक्तिशाली शासक नहीं रहेगा, तो आप सभी जानते हैं कि उसका पतन निश्चय है। उस शासन शासन का यानी कि उस राज्य का क्या है, पतन निश्चित है। तो ये भी याद रखिएगा।
फिर आप देखेंगे, इन्हें देख लीजिए कुछ, ये आपका map आपको दिखाई दे रहा होगा, ये आप देखेंगे पूरा नीचे तक आपको दिखाई दे रहा है। गुप्त साम्राज्य का मानचित्र है, यहाँ यहाँ तक आप देखिए फैला हुआ था। ऊपर अगर आप देखें तो ये ब्रह्मपुत्र नदी है, कौन सी? ये है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी। ये आपका हिमालय हो गया, और ये आप देखेंगे कि ये क्या हो गया, ससानियन साम्राज्य हो गया यहाँ। ये आपका सिंध नदी, सतलुज, करतारपुर, लाहौर, जलंधर, यमुना, ये आप देखेंगे कि योद्धे, ये अरुणायन, फिर आप देखेंगे मंदौर, इंद्रप्रस्थ, मथुरा, और आप देखेंगे बिल बिलसड़, कन्नौज, ए श्रावस्ती, कपिलवस्तु, कुशीनगर, अयोध्या, वैशाली, प्रयाग, काशी, समझ रहे हैं, ये नग। फिर आप देखेंगे कि नाग हो गया। फिर यहाँ आ जाइए दसपुर, सक, ये बल्लभी, ये मरुकच्छ, उज्जैनी यही, ये नर्मदा नदी हो गई, ताप्ती नदी होगी, नंदीवर्धन, वाकाटक, अजंता, ये वत्सगुल्म यहीं, और प्रतिष्ठान, सूरपा, सूरपारक, ठीक है, और कृष्णा नदी, गोदावरी। यहाँ आ जाइए तो आप लोग देखेंगे पद्मावती, उदयगिरी, सांची, विदिशा, और यहीं आप देखेंगे भेलसा, एरन, देवगढ़, नचना, परिव्राजक, और यहीं उच्चकल्प, मगध, ठीक है। और यहाँ आप देखेंगे पाटलिपुत्र, नालंदा, राजगीर, बोधगया, ताम्रलिपि, पंडुवर्धन, ठीक है, और डवाक, ये समतट, ताम्रलिपि यहाँ, महानदी थी ये कलिंग यहाँ, ठीक है, कलिंग नगर। फिर आप लोग नीचे आए तो यहाँ देखेंगे ये आपका बंगीपुर, और ये तुंगभद्रा नदी हो गई, यमुना हो गई, गंग, पल्लव, कांचीपुरम, चोल, कावेरीपट्टनम, मदुरई, पांड, चेर, ठीक है, ये अनुराधापुर, ये ताम्रपर्णी, हिंद महासागर नीचे आपको देखने को मिलेगा, ये बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, तो ये सभी याद रखिए, ठीक है। अगर हम लोग गुप्तकालीन प्रशासन की बात करें, इस समय के प्रशासन की, तो आप देखेंगे कि इनका प्रशासन भी बड़ा रोचक कहानियों से भरा रहा है।
तो गुप्त प्रशासन केंद्रीकृत मौर्य प्रशासन तथा पूर्व मध्यकालीन सामंती संरचना के बीच संक्रमण की अवस्था तो अवस्था को दर्शाता है। और यद्यपि इस काल में केंद्रीय प्रशासन से लेकर स्थानीय प्रशासन तक एक सुसंगठित संरचना दिखती है। इस काल में कुछ महत्वपूर्ण प्रवृत्तियां उभरी जो मध्ययुगीन प्रशासन की सामान्य विशेषता बन गई, और जैसे भूमि अनुदान के कारण राज्य का नियंत्रण ढीला होना, और जिससे बड़ी संख्या में आप देखेंगे अधीनस्थ एवं मध्यस्थों की भूमिका बढ़ी, और उपयुक्त प्रवृत्तियों का झुकाव विकेंद्रीकरण की ओर था, और इससे प्रशासनिक ढांचे में सामंती तत्वों की भूमिका में वृद्धि हुई। फिर आप देखेंगे कि कालिदास कालिदास की रचना कामंदक की नीति सार में गुप्त सिक्कों तथा अभिलेखों आदि से गुप्त कालीन प्रशासन पर व्यापक प्रकाश पड़ता है। मौर्यों के विपरीत आप देखेंगे गुप्त शासकों ने परमेश्वर, परम भागवत, परम भट्टारक आदि भारी भरकम उपाधियां भी धारण की। कौटिल्य की धर्म विजय की अवधारणा को इस काल में बल मिलता। भूमि अनुदान के कारण राज्य के दायित्व में कमी आई, और क्योंकि पांचवीं सदी के बाद आप देखेंगे दान ग्रहीता को प्रशासनिक अधिकार भी सौंपे जाने लगे। अधिकारियों की सीमित संख्या, उच्च पदों का वंशानुगत होना, एक व्यक्ति द्वारा कई पद धारण करना इस प्रशासन की विशेषता बन चुकी थी। राजपद वंशगत तथा था और परंतु राजसत्ता ज्येष्ठाधिकार की अटल प्रथा के अभाव में सीमित था, और केंद्रीय स्तर पर राजा प्रमुख भूमिका निभाता था। राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत जो मनुस्मृति में प्राप्त होता है और गुप्त युग में लोकप्रिय नहीं रहा। बाण से इस सिद्धांत देवी उत्पत्ति का स्पष्ट रूप से तिरस्कार किया गया। सम्राट राजकाज में अमात्यों, मंत्रियों तथा अन्य पदाधिकारियों की सहायता लेता था। मंत्रिपरिषद की, की भी चर्चा मिलती है यहाँ इस समय। कात्यायन स्मृति में अमात्य पद पर नियुक्ति में ब्राह्मणों को वरीयता देने की बात की गई है, तो अभी भी ब्राह्मणों का अच्छा खासा स्थान था। राजा का बड़ा पुत्र ही उत्तराधिकारी हुआ करता था। राजतंत्र था जिसे राजा अपने शासनकाल में ही मनोनीत कर देता था अपने जीते जी, ठीक है। और इस समय विभिन्न विभाग विभिन्न मंत्रियों उसके सचिवों के अधीन होते थे, जो बहुधा वंशानुगत भी हो सकते थे। जैसे वीर सिंह के उदयगिरी गुहालेख से पता चलता है कि वह अनुवांशिक प्रशासक था। ये आप देखिए गुप्तकालीन प्रमुख अधिकारी हैं, ये अधिकारी हो गए, उनके विभाग हो गए, अधिकारी और विभाग। कुमार कुमारामात ये वर्तमान सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी हुआ करता। महाबलाधिकृत ये सेना का सेनापति हुआ करता। संधि विग्रहिक युद्ध मंत्री था। दंडपासिक ये पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी था। विनय स्थिति संस्थापक ये शिक्षा अधिकारी हुआ करता था। भंडागाराधिकृत ये राजकोष का अधिकारी हुआ करता था। महाअक्षपटलिक ये लेखा विभाग का सर्वोच्च अधिकारी हुआ करता था। युक्त पुरुष ये युद्ध में प्राप्त संपत्ति का लेखा जोखा रखता था। महापितिहार राजप्रसाद से संबंधित विषय की देखरेख करता था ये, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा।
और प्रशासन की सुविधा के लिए गुप्त साम्राज्य को अनेक प्रांतों में विभाजित किया गया था। प्रांत को देश, अवनी अथवा भुक्ति कहा जाता था प्रांत को, और भुक्ति के शासक को उपरिक कहते थे। और इस पद पर राजकुमार अथवा राजकुल से संबंधित व्यक्तियों की ही नियुक्ति की जाती थी। सीमांत प्रदेशों के शासक गुप्ता कहलाते थे। क्या कहते थे? गोप्ता। और भक्ति का विभाजन, भुक्ति का विभाजन अनेक जिलों में हुआ करता था और जिसे विषय कहा जाता था। इस प्रधान अधिकारी को विषयपति कहते थे। विषयपति का अपना कार्यालय होता था जिसमें अभिलेखों को सुरक्षित रखने वाले अधिकारियों को पुस्तकपाल कहते थे। विषयपति की सहायता के लिए विषय परिषद होती थी। इसके सदस्य विषय महत्तर कहे जाते थे। और विषय परिषद में भिन्न निम्न सदस्य थे: नगर श्रेष्ठी, सार्थवाह, पिथम कुलिक, पिथम कायस्थ। प्रमुख नगरों का प्रबंध आप देखेंगे नगरपालिका करती थी। नगर का प्रधान अधिकारी पुरपाल कहलाता था। आप देखेंगे जिले तहसीलों में बटे थे, इन्हें विधि कहा, कहा जा गया। और तहसील पेठ में और पेठ ग्राम में विभाजित हुआ करते थे। ग्राम प्रशासन की सबसे छोटी इकाई था और इसका प्रशासन ग्राम सभा द्वारा चलाया जाता था। ग्राम का प्रमुख अधिकारी ग्रामिक या फिर ग्रामपति कहलाता था। ग्राम में आप देखेंगे महत्तर, अष्ट कुलाधिकारी, ग्रामिक या कुटुंबिन अन्य अधिकारी थे इस समय। गुप्त काल में न्याय व्यवस्था का समुचित प्रबंध किया गया था और सम्राट सर्वोच्च न्यायाधीश था और न्यायालय के चार वर्ग थे: राजा का न्यायालय, पूग, सैनी, कुल। ठीक है। दंडनायक, महादंडनायक तथा सर्वदंडनायक नामक न्यायाधीश भी हुआ करते थे। आप देखिए कोई गलत काम कर रहा है तो उस समय न्याय भी तो होना चाहिए। इस काल में अनेक विधि ग्रंथ संकलित किए गए। पहली बार दीवानी और फौजदारी कानून भली भांति परिभाषित किए गए और पृथक हुए इस समय। इस काल में उत्तराधिकारी के बारे में विस्तृत नियम निर्धारित हुए। और गुप्त प्रशासनिक व्यवस्था में आप देखेंगे साम्राज्य, फिर आप नीचे आएंगे तो देश, भुक्ति अथवा अवनी प्रांत होते थे। फिर नीचे आएंगे विषय, जिला, फिर आप देखेंगे विधि, तहसील और सबसे नीचे पेट, एक ग्राम से बड़ी इकाई थी। ठीक है। और राजा के पास स्थायी सेना हुआ करती थी, उनकी अपनी सेना हुआ करती थी। सेना के प्रमुख चार अंग होते थे: पदाती, रथरोही, अश्वारोही, गज सेना। ठीक है, यानी कि पदाती है मतलब समझ रहे हैं आप लोग, पैदल चलने वाले, रथरोही मतलब रथों से चलने वाले, अश्वारोही यानी कि घोड़ों से, और गजरोही यानी कि समझ रहे हैं आप लोग हाथी। पदाती सेना की छोटी टुकड़ी को चामो, गज सेना को नायक। देखिए पदाती सेना को की छोटी टुकड़ी को क्या कहते थे? चामोए। और गज सेना के नायक को कटुक कहते थे और अश्वरोही सेना के प्रमुख को अट्टासौपति कहा जाता था। पुलिस विभाग के पदाधिकारियों में उपरिक, दशापराधिक, चोरोदर्निक और दंडपासिक, अंगरक्षक आदि प्रमुख थे। गुप्तचर कर्मचारी को दूत और पुलिस कर्मचारी को भट्ट या भाट कहा जाता था। गुप्तचर विभाग भी होता था, आप समझ रहे हैं, गुप्तचर।
उपयुक्त प्रशासन पद्धति केवल उत्तरी बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से संलग्न क्षेत्रों में लागू होती थी, जहां गुप्तों का प्रत्यक्ष रूप से शासन हुआ करता था। साम्राज्य का अधिकतर भाग सामंतों के हाथ में था और कई दृष्टियों से गुप्तों की राजनीतिक प्रणाली में सामंती रंग दिखाई देता है, सामंती रंग दिखाई देता है। फिर गुप्तकालीन अर्थव्यवस्था के बारे में बात कर लेते हैं, इकोनो की, इकोनॉमी के बारे में। तो गुप्तकालीन अर्थव्यवस्था की जानकारी बाणभट्ट के, बाणभट्ट के हर्षचरित, अमरकोश, बेहद संहिता, याज्ञवल्क्य स्मृति, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, कालिदास की कृतियां, वात्सायन की कामसूत्र, हेनसांग, कौसमास आदि के विवरण से प्राप्त होती है। समय की अर्थव्यवस्था के बारे में मालूम चलता है। यह काल आर्थिक दृष्टि से समृद्धि और संपन्नता का काल माना जाता है और कृषि अर्थव्यवस्था उन्नत अवस्था में थी, यानी कि बहुत अच्छी स्थिति में थी। समकालीन ग्रंथों में गुप्त काल के पूर्वार्ध में उन्नतशील वाणिज्य व्यापार और नगरीकरण की सूचना मिलती है, किंतु उत्तरार्ध में वाणिज्य व्यापार और नगरीकरण में कुछ कमी का आभास मिलता है। गुप्त अर्थव्यवस्था कुल मिलाकर संक्रमण को दर्शाती है और आर्थिक व्यवस्था भूमि पर आधारित थी। कृषि आर्थिक व्यवस्था का आधार थी। कृषि का महत्व अधिक था और भूमि अनुदान से दूरवर्ती क्षेत्रों में कृषि का प्रसार हुआ। कृषि अधिकांशतः वर्षा पर निर्भर होती थी, यानी कि सिंचाई की सुविधा नहीं थी। यानी कि आज का बुंदेलखंड आप लोग कह लीजिए, क्योंकि अभी भी आप देखिए बुंदेलखंड में वर्षा हो गई तो फसल हो गई, और वरना आप सोचिए कि उनके पास सिंचाई का साधन कम ही रहते हैं, पीने के लाले पड़े रहते हैं, सरकारें ध्यान ही नहीं देती हैं। वारा वराह मिहिर ने वर्षा की संभावना पर काफ़ी विचार किया है और राज्य की ओर से सिंचाई के प्रबंध का प्रयास भी किया जाता था। सुदर्शन झील स्कंदगुप्त के द्वारा सिंचाई के लिए अरहट अरघट का के प्रयोग की चर्चा बाणभट्ट ने की है। समकालीन ग्रंथों में फसलों का विशेष विवरण मिलता है। बेहद संहिता तीन फसलों की जानकारी, कलम लगाने की पद्धति। गुप्तों के विजय अभियान में भी कृषि की उन्नति को दर्शाते हैं। अमरकोश में बारह प्रकार की भूमि की चर्चा की गई है। आर्थिक उपयोगिता की दृष्टि से भूमि के कई प्रकार होते थे। इत सिंह की अगर बात माने तो इनके अनुसार चावल और जौ प्रमुख फसल थी इस समय। कालिदास ने ईख और धान की खेती का भी उल्लेख किया। भारत के शेक्सपियर शेक्सपियर इस काल में सामंती तत्वों के कारण नए प्रकार के भूमि संबंध विकसित हुए और भूमि में सामंती तत्वों का प्रवेश हुआ। राजा तथा किसानों के मध्य मध्यस्थों की श्रृंखला कायम हुई। याज्ञवल्क्य का विवरण, बेगार पद्धति को प्रोत्साहन मिला। पहला पुरातात्विक साक्ष्य जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन से मिलता है। किसानों की स्थिति अर्धदासों के समान हो गई। आंतरिक एवं बाह्य व्यापार में शिल्प का एक बड़ा अंशदान था इस समय। बहुत इस बहुत से शिल्प दैनिक जीवन में उपयोग से संबंधित थे। वस्तु उत्पादन, सूती, रेशमी, ऊनी वस्त्र निर्माण को विशेष प्रोत्साहन मिला। दसरूप, कामरूप, बनारस, मथुरा।
यह मुख्य थे। धातु विकास की दृष्टि से यह काल विशिष्ट था। मेहरौली का स्तंभ, सिक्के, सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध की कांस्य मूर्ति। आप सोचिए कि मेहरौली का जो स्तंभ है ना, आज भी आप देखिए ज्यों का त्यों है, तो इससे अंदाजा लगा सकता है कि आजकल देखिए आप लोग कोई कहीं भी लोहा लगाते हैं, पाँच दस साल बाद आप देखते हैं कि वो जंग खा जाता है, लेकिन कुछ तो बात है मेहरौली स्तंभ में कि आज भी जैसा का तैसा खड़ा हुआ है। वात्स्यायन के कामसूत्र में वात्स्यायन के कामसूत्र में धातु कला की गणना चौसठ कलाओं में की गई है। शिल्पी तथा व्यापारी श्रेणी तथा निगमों में संगठित थे। ये दान पुण्य और जनहित का कार्य भी करते थे। मंदसौर अभिलेख से पता चलता है कि रेशम बुनकरों की श्रेणी ने एक भव्य सूर्य का मंदिर का निर्माण करवाया था। ये क्वेश्चन आ गया कई बार आपका MPPSC में पूछा गया था। मंदसौर अभिलेख किससे संबंधित है? रेशम बुनकरों की श्रेणी से। और इनका एक वर्णन मिलता है कि सूर्य का मंदिर इन्होंने ही बनवाया था। स्थान हो गए, व्यापारियों की श्रेणी हो गई। इंदौर ये तेलियों की श्रेणी थी। विदिशा हाथी दांत के कारीगर, उज्जैनी अनाज व्यापारी, नासिक बुनकर, मंदसौर रेशम बुनकर, मथुरा आटा पीसने वाले कारीगर, कौशाम्बी गंधे। तो इन्हें भी जरूर याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि वाणिज्यिक निकाय का विभाजन, श्रेष्ठी कुलिक निगम, श्रेष्ठियों हस्तशिल्पियों एवं सैनियों का केंद्रीय निगम या संघ, पूग विभिन्न जातियों के व्यापारियों का समूह, सैडी एक ही जाति के व्यापारियों का समूह, निगम एक ही नगर के व्यापारियों का समूह। तो इन्हें भी याद रखिएगा। ये आप देखिए समुद्रगुप्त के और चंद्रगुप्त के सिक्के हो गए, समझ रहे हैं। इन पर आकृतियां भी आपको दिखाई दे रहे हैं। व्यापार एवं वाणिज्य के अंतर्गत आंतरिक व्यापार में अनाज और दैनिक जीवन की वस्तुएं तथा बाह्य व्यापार में विलासिता से संबंधित वस्तुओं का होता था। पश्चिम में आप देखिए कि व्यापार बीजेंटाइन साम्राज्य, पूर्वी अफ्रीका, पूर्व में चीन, दक्षिण पूर्व में एशिया से होता था। यानी कि भीतरी व्यापार भी होता था, बाहरी व्यापार भी होता था। इस व्यापार में श्रीलंका बिचौलिए का काम करता था। कॉसमास विकसित व्यापार वाणिज्य का जिक्र करता है। रेशम व्यापार में भारत मध्यस्थ की भूमिका निभाता था। रेशम के अतिरिक्त सूती कपड़ा, मसाले, कीमती पत्थर आदि का निर्यात भी किया जाता था। और आयातित वस्तुओं में आप देखेंगे घोड़ा प्रमुख होते थे, यानी कि हम लोग घोड़ा खरीदते थे। गुजरात विजय से व्यापार वाणिज्य को बढ़ावा मिला, जैसे जिससे मालवा और उज्जैन समृद्ध बने। विकसित व्यापार वाणिज्य के कारण गुप्त काल के पूर्वार्ध में समृद्धि थी। फाह्यान मध्य प्रदेश की आर्थिक संपन्नता का जिक्र करता है। गुप्त काल में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के जारी होना इस दिशा में संकेत भी करता है। यहाँ कुछ पॉइंट है। निगम ये व्यापारियों की समिति हुआ करती थी। श्रेष्ठी ये निगम का प्रधान हुआ करता था। सार्थ ये व्यापारियों का समूह था। सार्थ वह है ये व्यापारियों के समूह का सेना था, का नेता। गुप्त काल के उत्तरार्ध में आर्थिक गतिविधियों में कुछ व्यवधान आया, जिससे वाणिज्य, व्यापार और नगरीकरण को धक्का लगा। इसका पता इस बात से चलता है कि गुजरात के लाट से रेशम बुनकरों की एक श्रेणी वापस पश्चिम क्या हुई, पश्चिम मालवा आ गई। इस व्यवधान का कारण रेशम व्यापार को धक्का लगना था। प्रोकोपियस के विवरण से पता चलता है कि फारसवासियों ने रेशम व्यापार का पर एकाधिकार कर लिया था और इससे महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्गों का पतन हो गया और हूण आक्रमण के कारण व्यापारिक संबंध टूट गए। क्या टूट गए? संबंध टूट गए। पर्यावरणीय परिवर्तन के कारण कृषि का ह्रास हुआ। फिर उसके बाद कृषि काल में मुजरिस, अरिकामेडु और कावेरीपत्तनम के अवसा ये आप देखेंगे अवसान के संकेत मिलते हैं। रेशम व्यापार के पतन के बावजूद दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ व्यापार को प्रोत्साहन मिला, परंतु इसका लाभ केवल तटीय क्षेत्रों को मिला। वेजेटाइन साम्राज्य से भी थोड़ा बहुत व्यापार होता रहा और उपयुक्त कारणों से गंगा घाटी के नगरों का पतन हुआ। और फाह्यान जहां पाटलिपुत्र की समृद्धि की बात करता है, वहीं ह्वेनसांग उसे पाटलिग्राम कहलाता है, कहता है। और इस प्रकार गुप्तकालीन अर्थव्यवस्था एक तीव्र विरोधाभास को दर्शाती है, जो एक तरफ जहां द्वितीय द्वितीय नगर नगरीकरण के उत्कर्ष से संबंधित है, वहीं दूसरी तरफ आप देखें द्वितीय नगरीकरण के अवसाद के संकेत भी नजर आते हैं। तो मतभेद हैं अलग अलग, आप सोचिए जो भी विद्वान रहे हैं। महत्वपूर्ण तथ्य, बंगाल में ताम्रलिपि प्रमुख बंदरगाह, जबकि पश्चिम भारत का प्रमुख बंदरगाह था भृगुकच्छ भड़ोच। फाह्यान के अनुसार साधारण जनता रोज के विनिमय में वस्तुओं की अदला बदली कौड़ियों अथवा कौड़ियों से काम चलाती थी। सोने के सिक्के को गुप्तकाल में दीनार कहा कहते थे। कुषाणों के विपरीत गुप्तों ने तांबे के सिक्के बहुत कम मिलते हैं गुप्तों के, ठीक है। अक्षय नीवी, अक्षय नीवी, अक्षय नीवी से स्थायी दान से है, अर्थात ऐसी भूमि जिसमें अनवरत भू राजस्व प्राप्त होता रहे। और इसका प्रचलन कुषाणों के समय हुआ, लेकिन यह पद्धति गुप्त और गुप्तोत्तर काल में लोकप्रिय हुई। अक्षय निधि जमा करने का प्रथम अभिलेखीय विवरण समुद्रगुप्त, माफ करिए, चंद्रगुप्त द्वितीय के बौद्ध सेनापति आमकार्तव द्वारा उत्कीर्ण कराए गए सांची के पाषाण लेख में मिलता है, जिसमें किसी हरि स्वामी नामक महिला द्वारा बौद्ध संघ में अक्षय निधि जमा कराने का उल्लेख मिलता है। फिर बात आती है गुप्तकालीन समाज की कि इस समय का समाज कैसा था। तो गुप्त काल में समाज एक जटिल सामाजिक संरचना को अभिव्यक्त करता है। इस काल में हुए परिवर्तनों की व्याख्या आर्थिक परिवर्तन की पृष्ठभूमि में की जा सकती है और गुप्तकालीन सामाजिक संरचना को प्रेरित करने में कई कारकों की महत्वपूर्ण भूमिका है। यहाँ यथा ब्राह्मणवादी पुनरुत्थान, जनजातीय तत्वों का आत्मसातीकरण, विभिन्न पेशेवर समूहों का जाति के रूप में बदलना आदि। और इस काल में कुछ महत्वपूर्ण प्रवृत्तियां उभरी जो मध्ययुगीन समाज का महत्वपूर्ण अभिलक्षण बनी। और इस काल में आप देखेंगे कि विभिन्न व्यापारिक व्यवसायिक समूहों का जाति के रूप में ढलने, बड़ी संख्या में विदेशियों के आगमन आदि से अनेक जातियों और उपजातियों का विकास हुआ। कारीगरों की श्रेणियों श्रेणियां एक जाति का रूप ले लेती थी। उत्तर भारत में ग्रामबद्ध व मुखिया लोगों का एक वर्ण था जो बाद में महत्तर नामक जाति में परिवर्तित हो गया। पश्चिम भारत में रेशम बुनकरों का उदाहरण है। और गुप्त काल में कायस्थ वर्ग जो आगे चलकर एक जाति बना।
कायस्थ के बारे में बात करें तो सर्वप्रथम उसका, इसका उल्लेख याज्ञवल्क्य ने किया और उसका, उनका कार्य लेखाकरण, गणना, आय व्यय और भूमि से संबंधित था। किससे? भूमि से संबंधित था आय व्यय। औसनम, औसनम स्मृति में कायस्थ का एक जाति के रूप में उल्लेख मिलता है। यह कहा गया कि भूमि और भूराजस्व के हस्तांतरण के कारण कायस्थ जाति का जन्म हुआ। गुप्तकालीन अभिलेखों में उन्हें प्रथम कायस्थ या ज्येष्ठ कायस्थ भी कहा गया। गुप्तकाल में ब्राह्मणवादी पुनरुत्थान के कारण वर्ण विभाजन को बल मिला। बड़े पैमाने पर ग्रामदान की प्राप्ति से ब्राह्मणों द्वारा गुप्त वंशियों एवं विदेशियों को क्षत्रिय का दर्जा दिया गया। यानी कि आप कहिए कि इस समय भी रिश्वत चलती थी, अगर आपने रिश्वत दे दी तो आपको क्षत्रिय बना दिया गया। इस काल में यज्ञ को पुनः प्रतिष्ठा मिली और ब्राह्मण वर्ण व्यवस्था के परम प्रतिपालक बन गए। उन्होंने बहुत से विशेषाधिकार अर्जित किए जो लगभग इसी शताब्दी में रचित नारद स्मृति में गिनाए गए। अर्थशास्त्र की तरह वराह मिहिर ने बृहद संहिता में भी चार वर्णों के लिए अलग-अलग बस्तियों का विधान किया। न्याय संहिता में ब्राह्मणों की परीक्षा तुला से, क्षत्रिय की अग्नि से, वैश्य की जल से और शूद्र की विष से की। आप सोचिए कि इनकी भी कैटेगरी उन्होंने बना दी। इस काल में वैश्यों की सामाजिक दशा में गिरावट आई, उनकी स्थिति शूद्र के समकक्ष मानी जाने लगी और संभवतः वाणिज्य वाणिज्य व्यापार के पतन के कारण तथा अध्ययन एवं यज्ञ से विरत होने के कारण ऐसा हुआ। और शूद्रों की दशा में इस काल में सुधार हुआ। मनु ने उन्हें केवल सेवा या शिल्प का आधार अधिकार दिया, जबकि याज्ञवल्क्य ने कृषि, वाणिज्य, व्यापार, वार्ता का अधिकार भी दिया इन्हें। उन्हें ओंकार के बदल बदले नमा कहकर पंच महायज्ञ की अनुमति दी। इस काल में शूद्रों द्वारा सैनिक कार्य का विवरण भी मिलता है। हेनसांग ने हेनसांग ने उन्हें खेतीहर वर्ग के रूप में भी उल्लेखित किया है। सौराष्ट्र, अवंती, मालवा के शूद्र राजाओं की चर्चा इस काल में मिलती है। फिर आपद आपद धर्म। गुप्त काल में वर्ण परिवर्तन की अनुमति थी। बहुसंख्यक ब्राह्मण इस काल में वाणिज्य व्यापार करते थे। स्मृति ग्रंथों में इसे आपद धर्म कहा गया। महिलाओं की दशा की बात करें तो साहित्य में आदर्श चित्र प्रस्तुत किया गया, किंतु व्यवहार में उनकी स्थिति में गिरावट आई। महिलाओं की स्थिति में भी उनकी स्वतंत्रता समाप्त हो गई। उन्हें जन्म से मृत्यु तक पुरुषों के अधीन रहना पड़ता था। याज्ञवल्क्य एवं कात्यायन ने यद्यपि उन्हें संपत्ति का अधिकार दिया, परंतु अनेक स्मृतियों द्वारा इसका विरोध भी किया गया। बाल विवाह, देवदासी प्रथा, कालिदास, पर्दा प्रथा, अभिज्ञान शकुंतलम, सती प्रथा, एरन अभिलेख आदि का प्रचलन भी मिलता है, इनमें उल्लेख में मिलता है। अनुष्ठानिक स्तर में गिरावट आई। समकालीन ग्रंथों में उन्हें शूद्रों के समान संस्कृत के स्थान पर प्राकृत के प्रयोग की बात की गई, किन्हें? महिलाओं की। सनातन धर्म, और आप सभी जानते हैं कि आज भी सनातन धर्म सबसे पुराना है। नारद के अनुसार संतानहीन व्यक्ति की समाप्ति राज्य को प्राप्त हो जानी चाहिए। यद्यपि राजा का कर्तव्य है कि वह विधवा का पालन पोषण करे, और नारद ने इसे सनातन धर्म कहा।
और यज्ञ भी इस काल में उच्च वर्ग की महिलाएं शिक्षा प्राप्त करती थी और अमरकोश में स्त्री अध्यापिकाओं की चर्चा मिलती है, जिसमें अनुसुईया, प्रभावती गुप्त, कुमार देवी प्रमुख थी। तो आप देखिए कि हर जगह हर लोग एक से नहीं होते हैं, तो कुछ रही होंगे, आप देखिए कुछ परिवार अच्छे रहे होंगे जो महिलाओं को अधिकार देते होंगे। दासों की स्थिति दयनीय थी। नारद ने पंद्रह जबकि मनु ने सात प्रकार के दासों की चर्चा की। नारद ने दास मुक्ति के अनुष्ठान बताए। दासों का कार्य अब शूद्रों से बेगार द्वारा पूरा किया जाने लगा और इस काल में अछूतों की संख्या में विस्तार हुआ और उनकी उत्पत्ति वर्ण संकर जाति तथा पितिलोम विवाह से हुई। स्मृतियों में मुद विसिक्त, करण अम, अमृष्ट, परासव और तथा उग आदि मिश्रित जातियों का उल्लेख मिलता है। फाह्यान के अनुसार अछूतों का स्पर्श वर्जित था, शूद्रों और अस्पृश्यों के बीच अंतर था। आप देखते हैं ना अनुच्छेद सत्रह आप लोगों ने संविधान में पढ़ा होगा, छुआछूत की मनाही करता है। आप सोचिए पहले क्या स्थिति रही होगी। अगर हम लोग गुप्तकालीन धर्म की बात करें तो गुप्त काल ब्राह्मण धर्म के पुनरुत्थान का काल माना जाता है। अनेक शासकों ने अश्वमेध, अग्निष्टोम, वाजपेयी, वाजसनेय आदि यज्ञ किए। इस काल में हिंदू धर्म के तीन महत्वपूर्ण पक्ष विकसित हुए। मूर्ति उपासना का केंद्र बन गया, यज्ञ का स्थान उपासना ने ले लिया, वैष्णव तथा शैव धर्मों का समन्वय हुआ इस समय। इस काल में जनजातीय तथ्यों के प्रभाव से भक्ति की अवधारणा को बल मिला और ब्राह्मण धर्म के साथ आप देखेंगे जैन और बौद्ध धर्मों का अस्तित्व भी बना रहा। इस काल में यज्ञ की पद्धति पुनः स्थापित हुई। यज्ञों को यज्ञों को इतनी लोकप्रियता पहले कभी नहीं मिली। समुद्रगुप्त तथा कुमारगुप्त द्वारा अश्वमेध यज्ञ जनसाधारण में पंच महायज्ञों के प्रति अगाध सिद्धा थी। भक्ति तथा अवतारवाद भी इस काल में यज्ञ की तुलना में महत्वपूर्ण धार्मिक मनोभावों के रूप में विकसित हुई। ब्राह्मण तथा गैर ब्राह्मणों तथ्यों के सामंजस्य से भक्ति की अवधारणा का विकास हुआ। भक्ति के साथ अवतारवाद एवं मूर्ति पूजा की परिकल्पना विकसित हुई। अवतारवाद विभिन्न विरोधी तत्वों के मध्य सामंजस्य की कोशिश था। विष्णु के दस अवतारों में ब्राह्मण एवं गैर ब्राह्मण दोनों शामिल थे। भक्ति की अवधारणा सामंती समाज में अधिक सामयिक लगती है और वैष्णव धर्म गुप्त राजाओं के राजाश्रय में लोकप्रियता की चरम सीमा पर पहुंचा। चंद्रगुप्त द्वितीय की तरह अनेक गुप्त राजाओं ने अपने सिक्कों पर परम भागवत विश्लेषण का प्रयोग किया और बुद्धगुप्त का एरन अभिलेख विष्णु को समर्पित था। सिक्कों पर विष्णु के वाहन गरुड़ की प्रतिमा अंकित। चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त द्वितीय मंदिरों की स्थापना भीतरगांव, कंदरिया, महादेव देवगढ़ की की। और गुप्त काल में देवताओं के मध्य एक पदानुक्रम मिलता है जो कि सामंती अवधारणा के अनुकूल है। शैव धर्म भी इस समय प्रचलित था। हालांकि गुप्त शासकों ने शासक वैष्णव थे, परंतु धार्मिक सहिष्णुता धार्मिक सहिष्णुता की भावना से शैव धर्म का समाज में यथोचित प्रचार प्रसार था। कुमारगुप्त प्रथम के मंत्री पृथ्वीसेन ने शिव मंदिर को दान दिया।
करम दंडा अभिलेख में ये उल्लेख मिलता है। स्कंदगुप्त का अधीनस्थ सामंत महाराज हस्तिन शिवोपासक था, शिव भगवान की उपासना करता था। कुमारगुप्त ने अपने पुत्र का नाम स्कंद रखा था। इस काल में त्रिमूर्ति की परिकल्पना स्थापित हुई। ब्रह्मा, विष्णु, महेश आदि की संयुक्त मूर्तियां भी बनी। त्रिदेव की परिकल्पना मूर्ति पूजा का केंद्र बन गई। तो आप समझिए यहाँ से ब्रह्मा, विष्णु, महेश की के बारे में बात होने लगी है। क्या होने लगी है? बात होने लगी है। और इसके साथ ही शक्ति पूजा, देवियों की पूजा, सूर्य पूजा, मंदसौर शिलालेख से बात ये जानकारी मिलती है। मातृ देवी की उपासना, षड दर्शन आदि के प्रमुख धार्मिक तथ्य हैं। इस काल में बौद्ध धर्म भी अपने स्वाभाविक रूप से विकसित हो रहा था। नालंदा के प्रसिद्ध विहार की स्थापना हुई। महायान धर्म के अंतर्गत माध्यमिक तथा योगाचार का प्रादुर्भाव भी हुआ। जैन धर्म का व्यापारियों एवं मध्य वर्ग पर पर्याप्त प्रभाव था। कदम एवं गंग राजाओं द्वारा आश्रय दिया गया। मथुरा, वल्लभी, श्वेतांबर धर्म तथा बंगाल में पुंडवर्धन दिगंबर संप्रदाय का प्रमुख था, केंद्र था। कहोम अभिलेख के अनुसार स्कंदगुप्त के काल में भद्र नामक व्यक्ति द्वारा पांच जैन तीर्थकरों की मूर्तियों की स्थापना की गई थी, ये भी उल्लेख मिलता है। इस प्रकार गुप्तकालीन धार्मिक व्यवस्था विविधताओं से पूर्ण थी और जिसका सीधा संबंध तत्कालिक सामाजिक आर्थिक परिवर्तन से था। अब बात करते हैं गुप्तकालीन कला की। वास्तुकला, मूर्तिकला, चित्रकला। कला एवं साहित्य के विकास की दृष्टि से गुप्त काल को भारतीय इतिहास का क्लासिक युग या स्वर्ण युग कहा जाता है। क्या कहते हैं? क्लासिक युग या स्वर्ण युग कहा जाता है। सबसे अच्छा काम हुआ इस समय। और गुप्तकालीन गुप्तकालीन कला तत्कालीन धार्मिक विश्वासों, सामाजिक एवं धार्मिक आवश्यकताओं का प्रतिनिधित्व करती है। चूंकि यह ब्राह्मण धर्म के उत्थान का काल था और आप देखें कला का मुख्य विषय मूर्ति निर्माण, मंदिर निर्माण था। गुप्त काल में अनेक मंदिरों का निर्माण हुआ। यहाँ नीचे कुछ आप देख रहे हैं कि मंदिर दिए गए, ये स्थान हो गए मंदिर स्तूप। धूमरा भूमरा नागौद में शिव मंदिर, तिगवा जबलपुर में विष्णु मंदिर, देवगढ़ झांसी में दशावतार मंदिर, सिरपुर में आप देखेंगे लक्ष्मण मंदिर ईंटों से निर्मित था, उदयगिरी में विष्णु मंदिर, भीतर गांव में कानपुर में आप देखेंगे ईंटों का मंदिर, सारनाथ में धमेख स्तूप, भीतरी में आप देखेंगे ईंटों का मंदिर, नालंदा में बौद्ध मंदिर, खोज नागौद में आप देखेंगे शिव मंदिर। ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा, कई बार आपका वन डे एग्जाम में पूछ लेता है, कई बार state PCS में आ जाता है। ठीक है, भूमरा नागौद में है शिव मंदिर, ए तिगबा जबलपुर में है विष्णु मंदिर, दशावतार मंदिर देवगढ़ झांसी में है, लक्ष्मण मंदिर ईंटों से निर्मित है सिरपुर में, विष्णु मंदिर उदयगिरी में, भीतर गांव कानपुर में ईंटों का मंदिर है, सारनाथ में धमेक स्तूप, भीतरी ईंटों का मंदिर, नालंदा में बौद्ध विहार, खो नागौद में शिव मंदिर। गुप्तकालीन मंदिरों का प्रारंभ गर्भ ग्रह के साथ हुआ, जिसमें देव मूर्ति की स्थापना होती है और मंदिर का भीतरी भाग सादा होता सादा होता था। द्वारपाल के स्थान पर मकर वाहिनी गंगा और कुर्म वाहिनी यमुना की प्रतिमाएं भी बनी हुई थी हैं। मंदिर के अतिरिक्त बौद्ध स्तूप, सारनाथ का धमेक स्तूप ईंटों से बना है। गुहा मंदिर, ब्राह्मण गुहा मंदिर, उदयगिरी मंदिर, बौद्ध गुहा मंदिर अजंता तथा बाघ आदि प्रमुख स्थापत्य हैं इस समय के। मूर्ति कला में गुप्तकाल में कुषाणकालीन मूर्तियों की तरह नग्नता नहीं है। यहाँ की मूर्तियों में सुसज्जित प्रभामंडल बनाए गए, जबकि कुषाण काल में मूर्तियों का प्रभामंडल सादा था। ये गुप्त काल की प्रमुख रचनाएं हैं, जिससे लेखक हो गए और पुस्तकें हो गई। देखिए लेखक से भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है कि पूछ लेगा आपसे कि जो मेघदूत है इसकी किसकी कृति है, किसकी पुस्तक है। तो और कई बार आप देखिए कि कई state pcs में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। क्या करता है, पूछ लेता है कई बार, उन्हें पूछने में क्या जा रहा है, उन्हें तो आप देखिए पूछना है, आप बताओ चाहे ना बताओ पाओ। कालिदास की देखें तो मालविकाग्निमित्रम ये नाटक था, विक्रम वर्षीयम ये नाटक था, अभिज्ञान शकुंतलम ये भी नाटक था, रघुवंश, कुमार संभव, मेघदूत, ऋतु संहार ये सभी कालिदास की है। शूद्रक की देखें तो मृच्छ कटिकम, विशाखादत्त की देखें तो मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम ये दोनों विशाखादत्त की हैं। अमर कोश अमर सिंह की थी, चंद व्याकरण ये चंद गोमिनी गोमिन की थी, कामसूत ये आप देखेंगे वात्सायन की थी, पंचतंत्र विष्णु शर्मा की थी, किसकी, विष्णु शर्मा की। और आप देखेंगे नीतिसार ये किसकी थी, कामंदक की। और दंडिन की अगर आप देखेंगे तो काव्य दर्शन, दस कुमार चरित ये दोनों दंडिन की थी। भास की देखें तो सो स्वपुनवासवदत्ता, चारुदत्ता, अरुभंग ये सभी भास की थी। वाण की देखें तो हर्षचरित, कादम्बरी ये वाण की थी। हर्ष की देखें तो नागानंद, प्रियदर्शी का और रत्नावली ये किसकी थी, ये आप देखेंगे किसकी थी, हर्ष की थी। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और नागानंद, प्रियदर्शी का रत्नावली ये हर्ष की हो गई। भारवी की आप देखेंगे कीर्तार्जुनीयम, वत्स भट्टी की रावणवध, बुद्ध घोष की ये आप विशुद्धि मग, वराह मिहिर की ये आप देखेंगे बेह बेहद संहिता और पंच सिद्धांति का, ये दोनों वराह मिहिर की थी। आर्यभट्ट की देखें तो ब्रह्मा सिद्धांत, आर्यभट्टियम, सूर्य सिद्धांत ये सभी आर्यभट्ट की थी। न्याय अवतार ये सिद्धसेन की थी। चरक संहिता चरक की थी। योगाचार, भूमिशास्त्र और महायान सूत्रालंकार ये आसंग की थी। अभि अभिधर्म कोश ये वसु बंधु की थी। नबी नवनीतकम ये धनवंत धनवंतरी की थी।
ये फिर आप देखेंगे हस्त हस्त हस्तयायुर्वेद, ये पाल काव्य काव्य की थी, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। छोटी छोटी बातें हैं, मोटी मोटी बातें हैं। चित्रकला की स्थिति भी गुप्त काल में अपने शिखर पर थी। गुप्त काल चित्रकला चित्र की कला के सर्वोत्कृष्ट उदाहरण अजंता बाकी गुफाओं से प्राप्त होते हैं। अजंता की चित्रकारी में धार्मिक एवं अभिजातीय तत्व दिखाई पड़ते हैं, जबकि बाकी चित्रकला में लौकिक और सामान्य तत्व दिखाई देते हैं। अजंता की चित्रकला की बात करें तो इसकी स्थिति महाराष्ट्र में औरंगाबाद जिले में आपको देखने को मिलेगी। ये अजंता की गुफाएं, एक गुफाओं की संख्या इसमें उनतीस है। गुप्तकालीन गुफाएं इसमें सोलह, सत्रह और उन्नीस है। इसकी खोज की बात हो तो अठारह सौ उन्नीस में सर जेम्स अलेक्जेंडर ने की थी और ब्राह्मण और बौद्ध धर्म से संबंधित है ये। और इसका निर्माण ईसा ईसा पूर्व दूसरी सदी से सातवीं शताब्दी ईसा ईस्वी तक रहा। और इस काल की अन्य कलाओं में संगीत, नृत्य और अभिनय कला प्रमुख थी। समुद्रगुप्त को संगीत का ज्ञाता भी माना जाता है। मालविकाग्निमित्र में गण गंदास को संगीत व नृत्य का उच्च कलाकार माना जाता था। नाट्यशालाओं के लिए प्रेक्षागृह और रंगशाला शब्द मिलते हैं। फिर बात आती है गुप्तकालीन साहित्य की। तो गुप्त युग में साहित्य की अभूतपूर्व प्रगति हुई। पुराणों के वर्तमान स्वरूप की रचना इसी काल में हुई। अनेक स्मृतियों और सूत्रों पर भाष्य लिखे गए। अनेक पुराणों, रामायण एवं महाभारत को इस समय अंतिम रूप दिया गया। इस समय स्मृतियों जैसे नारद, बृहस्पति, कात्यायन, पराशर आदि की रचना भी की गई। गुप्तकाल श्रेष्ठ कवियों का कला काल था। कुछ कवियों में केवल अभिलेखीय प्रमाण मिले, जिसमें हरिसेन, वत्सभट्टी और वीरसेन से महत्वपूर्ण थे। हरिसेन महत्वपूर्ण समुद्रगुप्त के समय संधि विग्रहिक कुमार मात कुमारामात और महादंडनायक था। उसकी प्रसिद्ध कृति प्रयाग स्तंभ लेख है। यह गद्य पद्य मिश्रित चंपू शैली में है। वत्सभट्टी कुमारगुप्त का दरबारी कवि था। इसने मालव संवत पाँच सौ बानवे यानी कि चार सौ बहत्तर ईस्वी में मंदसौर प्रशस्ति की रचना की थी। वीरसेन से चंद्रगुप्त द्वितीय का युद्ध सचिव था। उसकी रचना उदयगिरी गुला गुहालेख है, जिसमें उसे शब्द, अर्थ, न्याय और व्याकरण, राजनीति आदि का मर मग कवि एवं पाटलिपुत्र का निवासी कहा गया है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। क्या कर सकते हैं, याद रखना है। गुप्तकालीन साहित्य कवियों में सर्वश्रेष्ठ कवि कालिदास थे और इन्हें भारत का शेक्सपियर भी कहते हैं। इनकी रचनाओं नाटक, महाकाव्य, खंडकाव्य में बांटा जाता है। गुप्त काल में विज्ञान और तकनीक की बात कर लेते हैं, साइंस और टेक्नोलॉजी की। तो गुप्त काल में विज्ञान और तकनीक का समुचित विकास हुआ। इस समय आर्यभट्ट, बराह, वराहमिहिर, भास्कर प्रथम, ब्रह्मगुप्त अत्यंत प्रसिद्ध विद्वान थे। पटना निवासी आर्यभट्ट ने प्रसिद्ध ग्रंथ आर्यभट्टियम लिखा और इन्होंने दशमलव प्रणाली का विकास किया। सर्वप्रथम इन्होंने बताया कि पृथ्वी गोल है और अपनी धुरी पर घूमती है। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण पढ़ने के वास्तविक कारणों पर प्रकाश भी डाला। पाई का मान तीन दशमलव एक चार एक छः बताया इन्होंने। किसने किसने बताया था? एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है, पाई का मान किसने बताया था? आर्यभट्ट ने।
और सौर वर्ष की लंबाई आप देखेंगे तीन सौ पैंसठ दशमलव तीन पाँच आठ छः आठ जीरो पाँच दिन बताया था इन्होंने। एक गुप्तकालीन सर्वश्रेष्ठ गणितज्ञ और ज्योतिषी थे। भास्कर प्रथम ब्रह्मपुत्र के समकालीन प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। आर्यभट्ट के सिद्धांतों पर टीकाएं इन्होंने लिखी। तीन ग्रंथ महाभास्कर, लघु भास्कर और भाष्य लिखी इन्होंने। ब्रह्मागुप्त ने ब्रह्मा सिद्धांत की रचना की और बताया कि पृथ्वी सभी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करती है। गुरुत्वाकर्षण समझ रहे हैं बल। वराहमिहिर गुप्त काल के प्रसिद्ध ज्योतिषी थे। यह ज्योतिष के इतिहास के रूप में अधिक प्रसिद्ध थे। इनकी रच, रचनाओं की बात करें तो पंच सिद्धांतिका, बेहद संहिता, बेहद जातक और लघु जातक थी। भौतिक, रासायनिक और धातु विज्ञान पर भी प्रबल विकास हुआ। नागार्जुन उच्च कोटि के रसायन शास्त्री एवं धातु विज्ञानी थे। अनेक कांस्य प्रतिमाएं, मेहरौली का लोहे स्तंभ पंद्रह साल, पंद्रह सौ, एक हजार पाँच सौ साल बाद भी जंग से सुरक्षित है। तो आप समझिए उच्च कोटि की एक तरह से आप सोचिए वैज्ञानिक कह लीजिए, आप लोग शास्त्री, रसायन शास्त्री कह लीजिए, धातु विज्ञानी कह लीजिए थे, जो इस तरह का लोहे स्तंभ बनाया। धातु की कला की विकसित तकनीक की जानकारी देते हैं और विशेषज्ञ ने परमाणु मॉडल की संकल्पना भी प्रस्तुत की है। चिकित्सा क्षेत्र में धन्वंतरी पाल का प्रसिद्ध थे और इस प्रकार कला, साहित्य, विज्ञान और प्रौद्योगिकी आदि क्षेत्रों में गुप्त काल का मूल्यांकन किया जाए तो यह निश्चित ही स्वर्ण काल माना जाएगा। तो ये कहानी आपकी खत्म हो जाती है गुप्त काल की। और अब बात करेंगे हम लोग अगली क्लास में गुप्तोत्तर काल के बारे में जाने के। आपके कुछ सुझाव हों, कुछ आप लोगों को सवाल हों तो आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए और मेहनत करिए।